त्योहार के बाद की खुमारी और कुछ काम न करने की बीमारी। तो कोई बात नहीं, छोटी सी सैर कर लेते हैं, काम करने का मूड नहीं है ना, इसलिए। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का बहुत खूबसूरत नज़ारों के साथ स्वागत। दिल्ली के रोडों का नज़ारा। अब ये नज़ारा मैं क्यों दिखा रही हूँ, बहुत ख़ास चीज़ आपको दिखानी है। <laughs> और जब मुझे दिखी तो बस हाथ बढ़ ही जाते हैं कैमरे की तरफ। हालांकि इन सब कामों में आपके अगल-बगल वाले आपका मजाक ज़रूर उड़ाते हैं। चलिए भैया, आपको मैं दिखाना क्या चाहती हूँ वो थोड़ा सा नज़र तो आए पहले। पेड़ पौधे चारों तरफ हरियाली हरियाली, ढेर सारी हरियाली। और इन्हीं हरियाली के बीच में ये देखिए, ये एक पेड़ निकल गया। कुछ पेड़ मुझे इतने खूबसूरत दिखे, पत्ते सारे झड़ चुके थे, पर उसमें जो फूल लगे थे बिल्कुल लाल रंग के, ये देखिए बहुत खूबसूरत लग रहे थे। पत्ते झड़े हुए और पेड़ों पे सिर्फ फूल ही फूल, ऑरेंज कलर के, बहुत खूबसूरत लगे। ये देखिए, है ना। और बहुत सारी तादाद में रोड के साइड इन पेड़ों को मैंने देखा, कई बार देखे, मन ललचाता है कि देखूं पास में जाके। और ये देखते हुए मैं कहीं ना कहीं मन में सोच रही थी कि ये टेसू के फूल हैं, यानी कि पलास के फूल हैं, पर नहीं, ये पलास नहीं था, टेसू नहीं था, ये थे Semal के पेड़। Semal आप सभी ने सुना ही होगा, Silkcotton ट्री। अब इसके फूल बहुत कुछ मिलते जुलते थे अपने टेसू के फूलों से या फिर पलास के फूलों से। टेसू के फूल मैंने सूखे हुए देखे थे, ताज़े फूल मैंने कभी नहीं देखे थे, तो मुझे लगा कि शायद ये टेसू के फूल ही हैं। बस रोड साइड एक जगह बहुत सारे फूल पड़े मिल गए, तो कुछ फूलों को मैं उठा के लाई, पर कुछ ना कुछ शंका थी मन में कि शायद ये नहीं होंगे। थोड़ी सी मशक्क़त करी, गूगल दादा को पकड़ा, गूगल दादा से कंफर्म किया <laughs> कि ये पलास नहीं है, टेसू नहीं है, ये अपना Semal है। और यहाँ पर देखिए, ये रहे टेसू के फूल, पलाश, है ना, बहुत कुछ मिलते जुलते अपने इसी Semal के फूलों से। तो मैं भी चकरा गई थी, थोड़ा सा भ्रम हो गया था कि ये टेसू के फूल हैं। हालांकि मैंने इन फूलों से भी कोशिश करी, पानी में बॉयल करके देखा कि शायद कुछ कलर इनका निकल के आए, पर नहीं, इन फूलों में कोई कलर नहीं निकला। पर अब जब इतनी मेहनत करके उठा के लाई हूँ तो कुछ ना कुछ तो इन फूलों का करूँगी। <laughs> नहीं कुछ तो खाद तो पक्का बन जाएगी, पर उससे पहले भी कुछ कोशिश ज़रूर करूँगी। कामयाबी मिली तो आपसे शेयर भी करूँगी। धन्यवाद।